caa और फिर nrc, इसको लेकर के घमासान है राजनीतिक तौर पर। jdu में भी इस सवाल पर कई बातें हैं। मुख्यमंत्री nitish kumar ने साफ तौर पर यह कह दिया है कि नहीं, nrc कहाँ से आ गया, या nrc के पक्ष में वो नहीं है। फिर भी जो है पार्टी में caa को लेकर के भी सवाल है। हमारे साथ हैं प्रदेश jdu के अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण सिंह और पार्टी के वरिष्ठ नेता। हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये मामला क्या है। प्रशांत किशोर ने जो प्रतिक्रिया दी है वशिष्ठ दा,
इस पर इस पर कुछ कहने की हमको ज़रूरत नहीं है। देखिए, जो नीतीश जी का विधानसभा में बयान हो गया था, विरोधी दल के लोगों ने कहा कि इस पर सवाल उठाया था तो उन्होंने कहा क्या बात है, इस पर चर्चा करने को तैयार हैं। तो ऐसा नहीं, और nrc पर तो साफ कर रहे हैं, इसलिए कोई ऐसी बात नहीं है जिस पर हम प्रतिक्रिया व्यक्त करें।
अमित शाह को उन्होंने एक तरह से चुनौती दी है, कहा कि अगर तो फिर लागू क्यों नहीं करते caa nrc.
अमित शाह अमित शाह के बदले हम बयान नहीं देंगे और हम उस पर उत्तर नहीं देंगे।
तो पार्टी बीजेपी कह रही कि ऐसा नहीं होना चाहिए, jdu का अंदरूनी मामला है, लेकिन jdu को कार्रवाई करनी चाहिए।
देखिए, मैं भी पार्टी का तो यदि खुद जब बीजेपी के लोगों ने कहा कि अंदरूनी मामला, तो जब बैठक होगी तो इस पर विचार होगा, इससे अधिक हम अभी क्या कह सकते हैं।
pavan varma भी लगातार सवाल उठा रहे हैं और चिट्ठी भी उन्होंने लिखी है सीएम nitish kumar को।
pavan varma जी को इस पार्टी ने बड़ा सम्मान दिया है, राज्यसभा में पहले भेजा था। अब उनके मन में क्या बात है, क्योंकि बहुत पहले से वो जानते हैं कि भाजपा हम लोग गठबंधन में हैं और nitish kumar के नेतृत्व में सरकार चल रही है, तो फिर ऐसा सवाल उठाना उसका जवाब नहीं। लेकिन मैं मानता हूँ कि इस ढंग का बयान देना न केवल अनुचित है बल्कि यह गैर जरूरी भी है और इस पर उनको नहीं बोलना चाहिए था। लेकिन पार्टी की बैठक में निश्चित रूप से इस बात को उठाया जाएगा और हम लोग उठाएंगे।
pavan varma के साथ साथ प्रशांत किशोर की बातें भी पार्टी फोरम पर विचार किया जाएगा।
देखिए, सभी बातों पर, संगठनात्मक बातों पर और तत्कालिक मुद्दों पर पार्टी में बात होती है, इसलिए निश्चित रूप से जो भी मुद्दे हैं, जो भी लोग के द्वारा उठाए हैं, बैठक में सभी बातों पर विचार किया जाता है।
ये थे वशिष्ठ नारायण सिंह और इनका साफ तौर पर मानना है कि nrc पर तो सवाल ही नहीं उठता। सरकार ने यानी nitish kumar और पार्टी उनकी jdu ने स्टैंड क्लियर कर दिया है। रही बात एनपीआर caa पर, तो उस पर विचार हो सकता है, अभी उस विचार के लिए तैयार हैं, लेकिन पार्टी के अंदर जो कई विरोधी आवाज़ें उठ रही हैं, अगर वो pavan varma के रूप में है तो पार्टी उस पर विचार करेगी और साथ ही साथ ये कि फिलहाल ऐसी बातें न की जाएं तो ही बेहतर। ये jdu की तरफ से jdu के प्रदेश अध्यक्ष की नसीहत है अपने कार्यकर्ताओं के लिए। कैमरा पर्सन सप्तऋषि के साथ पटना से स्वराज एक्सप्रेस के लिए नवेंदु।